Hello dear students, welcome in ASC starter. Dear students, आज मैं आपको worksheet number 26 करवाने जा रहा हूँ। और ये जो 26 worksheet है ना, एस सी ई आर टी के द्वारा जो पठन अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें हम गतिविधि पत्रक पढ़ रहे हैं, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि ये जो गतिविधि पत्रक है ना, ये आपकी class 6 से लेकर 8 क्लास सभी स्टूडेंट्स के लिए है। और अगर आप, ठीक है, हिंदी की कॉपी में कर रहे हैं तो आपको हिंदी की कॉपी पर करना है, ठीक है। अगर आपने ए की कॉपी बना रखी है तो आप सब्जेक्ट लिख के, हिंदी लिख के फिर स्टार्ट करेंगे, विद्यार्थी का नाम और शिक्षक के शिक्षिका का नाम आप ज़रूर लिखेंगे, ठीक है। ये आपकी एक कहानी दी गई है यहाँ पर। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको चार क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है। मैं बाद में जब समझाऊंगा तो चार क्वेश्चन के आंसर आपको पूरे प्रिंटेड फॉर्म में दिखा दूंगा, ठीक है। समझ में आ रही है मेरी बात? तो पहले समझ लेते हैं इसको। और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना अगर अभी तक आपने नहीं किया, और बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आपके पास सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आ जाए। ओके ओके। और मैंने सोर्स की वीडियो भी बना रखी है, ठीक है, जो काफ़ी हाईली क्वालिफाइड और बहुत ही मतलब बढ़िया स्कूल्स हैं और जिसमें आपको काफ़ी अच्छी एजुकेशन मिलेगी, ठीक है। और इसके बारे में आप जान सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। चलो अभी इस कहानी को पढ़ लेते हैं। नीचे दी गई कहानी को ध्यान से पढ़िए और नीचे दी गई गतिविधियों को पूरा कीजिए। जैसे प्रतिभा विकास विद्यालय थे ना, तो अब इनका नाम बदल के हो गया है और स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का नाम बदल के इनको कर दिया गया है, ठीक है। इसके अंदर क्योंकि बहुत सारी नई चीज़ें ला दी गई हैं जो मैं आपको सोच कर बता रहा था। अब इसे पढ़ लेते हैं। किसी घने जंगल में गिद्धों का एक झुंड रहा करता था, मतलब समूह रहा करता था। उनका पूरा झुंड एक साथ उड़ान भरता और साथ में ही शिकार करता था, ठीक है। एक बार वो सभी उड़ते उड़ते किसी टापू पर पहुंच गए। पता ना टापू किसे कहते हैं? जैसे ये एक ज़मीन है और इसके चारों ओर पानी पानी है, उसे टापू कहते हैं। वहाँ बहुत सी मछली और मेंढक रहते थे। उन्हें वह टापू बहुत अच्छा लगा। उनके खाने पीने और रहने की सारी सुविधाएं उस टापू पर मौजूद थी। भाई इतना कुछ खाने को था, मछलियाँ और मेंढक, तो उन्होंने कहा हम कहीं और क्यों जाएं, मज़ा आ जाएगा यहाँ पर, तो खाने पीने को हर चीज़ मिलेगी, है ना। और सभी गिद्ध उसी टापू पर रहने लगे। अब उन्हें शिकार के लिए कहीं जाना भी नहीं पड़ता था। सभी बिना किसी मेहनत के भरपेट भोजन करते और उस टापू पर आलस में जीवन जीने लगे। फिर क्या हुआ, उसी झुंड में एक बूढ़ा गिद्ध भी रहता था।
ठीक है, और अपने साथियों की आलस भरी दशा देखकर उसे चिंता होने लगी। वह गिद्धों को कई बार चेतावनी भी देता कि मित्रों, हम फिर से शिकार के लिए उड़ान भरनी चाहिए। ठीक है, हमें फिर से शिकार के लिए उड़ान भरनी चाहिए ताकि हम अपनी शिकार करने की कला को भी मजबूत बनाए रख सकें। अगर ऐसे ही आलस करेंगे तो एक दिन हम शिकार करना तक भूल जाएंगे। इसलिए हमें जल्द ही अपने पुराने जंगल में वापस जाना चाहिए। और सुनो आगे क्या हुआ। उस बूढ़े गिद्ध की सलाह सुनकर सभी गिद्ध हंसने लगे और यह कहकर मजाक उड़ाने लगे कि ये हमें आरामदायक जीवन छोड़कर जाने की सलाह दे रहे हैं। इस प्रकार शेष गिद्धों के झुंड ने उस टापू से जाने से मना कर दिया। इसके बाद वह बूढ़ा गिद्ध अकेले ही वापस जंगल में लौट गया। ठीक है, फिर क्या हुआ? कुछ दिनों के बाद उस बूढ़े गिद्ध ने सोचा कि बहुत समय हो गया, चलो उस टापू पर जाता हूँ और वहाँ पर अपने साथियों से मिलकर आता हूँ। वह बूढ़ा गिद्ध जैसे ही उस टापू पर पहुंचा, वहाँ की दशा देखकर वह हैरान रह गया। अरे ऐसा क्या हो गया? चलो सुनते हैं। वहाँ का दृश्य बहुत भयावह था, मतलब डरावना। फिर क्या हुआ? उस टापू पर मौजूद सभी गिद्ध मर गए थे। वहाँ पर सिर्फ उनकी लाश ही पड़ी थी। तभी उसे कोने में एक घायल गिद्ध दिखाई दिया। वह उसके पास गया और वहाँ की दशा के बारे में पूछा तो उसने बताया कि पहले तो हम बिना मेहनत के भरपेट भोजन करते रहे, किंतु समय बीतने के साथ ही इस टापू पर मछलियां और मेंढक कम होने लगे। धीरे धीरे वहाँ भोजन समाप्त हो गया। क्योंकि हमें बहुत समय से ऊंचा उड़ने का अभ्यास नहीं रहा तो हम शिकार करना भी भूल गए। इस प्रकार भूख से हम एक एक कर मरने लगे। उस घायल गिद्ध की बात सुनकर बूढ़े गिद्ध को बहुत दुख हुआ। निराश बूढ़ा गिद्ध वापस अपने जंगल में चला गया। ठीक है, अब ये क्वेश्चन है, इन चारों के आंसर आप अच्छे से देख लीजिए। ठीक है, स्टार्ट करते हैं आंसर।
अब आप पहला क्वेश्चन देखिए। दी गई कहानी में जिन शब्दों को पढ़ने और अर्थ समझने में कठिनाई महसूस हुई, उनकी सूची बनाकर अपने घर के सदस्यों या अपने शिक्षक शिक्षिका से उन शब्दों के अर्थ और उच्चारण सीखिए तथा अभ्यास कीजिए। देखिए, अगर आपको पैसेज में और भी बहुत सारे शब्द समझ ना आए तो आपको वो भी सीखने हैं। और केवल आप ये मत कीजिएगा कि जो मैं कर रहा हूँ इसको कॉपी और पेस्ट कर दिया, अगर आपने इन्हें याद नहीं करा तो बेकार है ना फिर, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने कठिन शब्द अर्थ लिखे हैं, ठीक है। तो आपको एक एक शब्द अच्छे से पढ़ना है। ये रीडिंग कैंपेन चल रहा है, अगर आपको हिंदी के शब्द सही से नहीं आएंगे तो फिर एग्ज़ाम में कैसे करेंगे आप, ठीक है। अब नहीं तो फ्यूचर में तो होंगे ही। तो ये झुंड लिखा है, समुदाय मतलब ग्रुप, सुविधाएं, अच्छी व्यवस्था, आराम, मौजूद मतलब हाजिर, उसका उपलब्ध होना, गिद्ध क्या एक बड़ा शिकारी पक्षी है, दृश्य मतलब जिसे देख सकते हैं, ठीक है, अपने आंखों से जैसे आप देख रहे हो ना वो, और मित्रों मतलब दोस्त, ठीक है। अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। देखिए अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ना ये है, यदि आपको बूढ़े गिद्ध से कुछ सवाल पूछने होते तो आप क्या पूछते और बूढ़ा गिद्ध उन प्रश्नों के क्या उत्तर देता, ठीक है। कोई तीन सवाल बनाइए और उनका उत्तर भी लिखिए। तो ये आपका क्वेश्चन दे रखा था, तो आपको इसके आंसर में क्या करना है, आपको question answer question answer question answer बनाने हैं, ठीक है। तो पहला है, बूढ़े गिद्ध तुम इतना आरामदायक जीवन छोड़कर क्यों चले गए? क्योंकि आरामदायक जीवन जीने से हम आलसी बन सकते हैं तथा मैं आलस भरा जीवन नहीं जीना चाहता था, ठीक है। आप कुछ भी तीन प्रश्न बनाकर छोटे-छोटे उसके आंसर भी लिख सकते हैं, बड़े-बड़े भी लिख सकते हैं, ठीक है। आपको अंदर अपने क्रिएटिविटी जगानी है, ठीक है। ये वीडियो आपको गाइडेंस के लिए पूरी बनाता हूँ, सारे सॉल्यूशन आपको दिखाता हूँ, ठीक है। आप इनकी हेल्प लें, ठीक है। तो नेक्स्ट है, बूढ़े गिद्ध तुम वापस टापू क्यों आए हो? देखिए मैंने यहाँ पर जो है ना वहाँ पे मिसप्रिंटिंग से मैंने सिर्फ इतना लिख दिया, बूढ़े गिद्ध तुम वापस टापू क्यों आए? तो आप लिखना मैं अपने मित्रों से मिलने के लिए टापू आया था, ठीक है। फिर नेक्स्ट, बूढ़े गिद्ध तुमने घायल गिद्ध की मदद क्यों नहीं की? क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बूढ़ा हो चुका था इसलिए मैं उसकी मदद नहीं कर पाया, ठीक है।
समझ में आ गई? तो डियर स्टूडेंट्स अब हम थर्ड क्वेश्चन करेंगे। ओके, कि अब थर्ड क्वेश्चन देखिए। थर्ड में बोला गया कि बूढ़े गिद्ध की किन्हीं तीन विशेषताओं के बारे में लिखिए। तो आप कोई सी भी तीन विशेषता लिख सकते हैं जो बूढ़े गिद्ध के बारे में आपको अच्छी लगी, ठीक है। कि जैसे बूढ़ा जो गिद्ध है वो लालची नहीं है, स्वार्थी नहीं है, ठीक है, वो मेहनत करने पर विश्वास रखता है, है ना। तो आप कोई भी तीन बातें लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैंने लिखी है कि बूढ़ा गिद्ध दूरदर्शी है, वह आलसी पक्षी नहीं है, बूढ़ा गिद्ध समझदार पक्षी है। ऐसे आप और भी लिख सकते हैं, बूढ़ा गिद्ध ईमानदार पक्षी है, ठीक है, बूढ़ा गिद्ध जो है वो मेहनत करने पर ही विश्वास रखता है। इसलिए जो भी आपके मन में हो आप वो लिख सकते हैं, ठीक है। ये तीन हो गए। अब आप इसका फोर्थ देखिए क्वेश्चन कि इस कहानी से आपने क्या सीखा, अपने शब्दों में उत्तर लिखिए। आप कुछ भी लिख सकते हैं जो भी आपने सीखा, कि जैसे हमें मेहनत जो है वो करनी चाहिए, आलस का त्याग करना चाहिए, जो भी आपने सीखा। तो इस कहानी में हमें ये शिक्षा मिलती है कि अगर हमें भरपूर चीज़ें भी मिलें तब भी हमें जो हमारा हुनर है उसका प्रयास करते रहना चाहिए, मतलब ईमानदार रहना चाहिए, आलस जो है वो हमें त्यागना नहीं चाहिए, ठीक है। इस तरीके से जो भी आप, अ, इससे शिक्षा लेते हैं उसका आप ज़रूर पालन करेंगे, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स आज की वीडियो में इतना ही था। मुझे पूरी उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। और ASC starter ये मेरा एक अनदर चैनल है, इसको भी आप सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। इसमें भी बहुत सारी वीडियोस और जो भी हैं मैं प्रोवाइड करता हूँ। Thank you for watching and listening carefully. Take care yourself dear students.